नमस्कार दौस्तों सूत्रों से समाचार प्राप्थ हुए है कि सूपरमाक्स की फैक्टरी जो है वो बन्द हो चुकी है ये खबर कितनी सई है या कितनी गलत है इसके में पुष्टी नहीं कर सकता क्योंकि मैंने खुद ने कुछ वेरिफायर नहीं किया है लेकिन ऐसे समाचार या कह सकते हैं ऐसी अफवाह प्राप्त हो रही है अब इसके पुष्टे आप स्वयम करें लेकिन मैंने सुचा कि क्यों न हम मेरी फेवरेट ब्लेड जो सुपरमाइक्स प्लैटिनम प्लस है सुपरमाइक्स के रेंज में से उसको एक ट्रिब्यूट दें और ट्रिब्यूट के साथ में दोस्तों हमारा एक मज़ेदार इस्ट्री भी रही है उसके बारे भी बात करेंगे लेकिन परस सुपरमाइक्स प्लैटिनम प्लस ब्लेड यूज चरेंगे आज मैं यूज कर रहा हूं दोस्तों हेंड्रिक्स क्लासिक्स हेंड्रिक्स क्लासिक्स का यह सैंपल है पैपरमिंट शेव सोप का हेंड्रिक्स क्लासिक्स एंड कंपनी हCNC और यह सैंपल मुझे प्राप्त हुआ श्री अमित कलंबे जी द्वारा यह पेपर्मिंट का शेविंग सोप है उसका छोटा सा सैंपल है नाउ नाइस कुछ भी तो इसको बिल्कुल पेपर्मिंट जैसी ही है ऐसा लग रहा है पेपर्मिंट का एसेंचेल ओयल शायज इसमें डाला होगा यह कुछ इस प्रकार का है इस तो यह प्रकार से इस नाट लिक्विड़िश लाइक क्रीम लेकिन यह सोप ही है तो लग वाग इतना सोप जो है वो मैंने अपलाय कर लिया ऐसा आइडियली बोल लाजर करना चाहिए था बट मैंना सोचा नहीं यार चलो हाज फेस लाजरिंग करते हैं यूस कर रहा हूं मैं रुबाब मैंन का जोई एडिशन शेविंग ब्राश नाइस वरी माइल्ड एक्वालिएटर काइंड ओफ आसाफ्ट एकन सुपर डुपर इंट्रासाफ्ट ब्रश के प्रिसेस तो नहीं काऊगा इसके में इस रिलेटिवली साफ्ट एंड नाइस शेविंग सो के खुश्बू बहुत प्यारी है बेहो नहीं प्राइस नाइस विंग हुआगं थ क्对्शवड एक्वड ब्रवा काः錢 इart. झाल झाल तो फिर स्लाजरिंग हमने कर ली एक चीज़ बता दो कि इसकी खुशू बहुत ही शानदार पेपर मिंट है अज़ अगर आपको पेपर मिंट या मिंट जैसी खुशू पसंद दे है तो ये शेविंग सो बहुत अच्छा हेंडरिक्स क्लासिक्स and company में आपको website देख सकते है गूगल कर लो आपको मिल जाएगा hendricksclassics.com I think उसकी website है बट आप देख सकते है महाँ पे मिल जाएगा and यप इसमें एक cooling effect भी है दोस्तो I can definitely feel a nice punch of that minty menthol-y cooling effect बहुल अच्छा है, very nice ऐसा एक cooling effect जो है जो हमको godrage cool menthol, lilium menthol या फिर blend47 जो है nemo shaving.in का उसमें मिलता है ठीक है, so supermax platinum plus, okay इस तरीके का जो है blade इसमें है, मैंने काफी सारे stuck में से blade यूज़ की हो है लेकिन इसमें frequently में use नहीं कर पाया blade for that matter, any blade में बहुत आदा frequently use नहीं कर पाता okay मैंने जो है यह razor का head disassemble कर लिया है and I am going to respectfully take out the blade from the pack इसको मैंने इस पर कर दिया, load okay इस blade पर ऐसे कुछ marks है और यह blade actually नया है okay, so I'll use it anyways, ठीक है, आपने use करें और मैं भी क्यों use करूं यार, I'll discard this blade अगर इस प्रकार के marks works है, तो it's better to discard that blade, मैं देखना हूँ और इस blade के जो बाकी blade से इस टक में उसमें भी ऐसी marks हैं क्या I'll just broken the blade to know that कि वो blade मुझे discard करना है, opening up fresh blade, okay और एक साइड से तो okay लग रहा है दूसरी साइड से भी okay लग रहा है, ऐसे कोई marks वगे रहा है इस पे तो नहीं दिख रहे, यह तो proper new blade दिख रहा है, okay so I'm, I'm loading this blade in the razor head handle को कर लिया fit and the razor is none other than Parker 91R one of my most favorite razors long handle में, three piece close comb में, this is one of my very favorite razors, okay short handle में अगर आपको इसके जासा ही razor पसंद है, तो फिर that could be 94R और 97R twist to open में, then you have 96R, 99R, etc Parker की बहुत अच्छी range है, 78R भी आया है, variant adjustable भी है, और injector adjustable भी है, but today we are gonna use my favorite razor Parker 91R first pass with the green okay nice I'll say medium aggression I like this kind of medium aggression, क्योंकि उसके साथ में अगर medium sharp blade use कर से तो बहुर अच्छा smooth effect मिलता है और कम number of strokes में और कम number of passes में आपको relatively closer shave मिल सकती है one of the very good beginner's razor also if you're shaving like about 4 days gap or 5 days gap once a week beginner हो तो आप 91R ट्राय कर सकती हो blade is definitely on the sharper side skin stretching 30 30 strokes as of now the shave is smooth क्या आप 91R से daily shaving कर सकते हैं बशर्ते आप right choice of blade use करे और one pass with the grain skin stretching उगर करो आपको relatively close shave मिलेगी लेकिन across against जो है वो मैं personally recommend नहीं करता हूँ कि आप रोज रोज करें उससे irritation के chances बढ़ते हैं प्लस skin बहुत जाधा scrape होती है फिर उसको recovery के लिए time नहीं मिलता आपको लगता है कि fertig approved लिएण के खर यप करे मिलेगी उए फिर करेंगी लिएओ च collect żeby two something is not correct or else you can use the pre shave oil or a pre shave product which adds some kind of protection additional protection ok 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 वेरी गुड़ वेरी गुड़ वेरी गुड़ वो सुपरमाक्स प्लाटिनम से कंटिन्यूस छह शेव्स भी करी वही है I remember that 6 शेव्स करें Wilkinson Sword से भी करें Derby से भी करें Parker से भी करें मुझे मिले हैं उतने शेव्स अगर आप यह ब्लेड यूस करते हो यह ऐसा लगता है आपको कि भाई यह ब्लेड आपके यह सुटेबल हो सकता है तो next question मुझे पता है प्लेड पूचों कि जो है भाई कि Amazon पी ब्लेड जो है वो तीन सो पचीस रुपे में अवेलेबल है तो फिर ले लें कि आप है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि एक प्लेड आपके काम आ सकते है या फिर आप अरड यूस करते हो और आपको भूदा पसंदि अभेड तो आप Aक वह फैक ुह पका पैक लेकर रख सकते हो और अगर आपको लगता है कि नहीं एर यू नहीं किया है या यूस की भी है and you want to use it in future then you may want to buy as many packs as you want. Link में share कर दूंगा दोस्तों description में and since it's a tribute तुमें comment section में भी link share कर दूंगा आप चाहें तो वहां से लें if you have other sources, get it from there no worries लादर जो है वो थोड़ा सा dry हो गया I think we need to top it up तो brush में लादर बचा है फिल्हाल हम उदना ले रहे हैं जितना बचा है इनके cooling effect काखी अच्छा है very nice cooling effect वहीं भी बहुत अच्छी peppermint की की Slickness के अगर बात करू तो it is normal and that could be because मैंने आज charcoal based face wash use किया पतंजली का, okay, so glide slickness उतनी ज्यादा तो महसूस नहीं हो पारी, हलगा सा एक drying effect है, moisture उतना जादा present नहीं है, so, ठीक है बटा मैं, ऐसा भी नहीं कि पूरा ही सुख गया है, it's there, but we could see the lather भी थोड़ा सा dry तो होई गया है, okay, this is a very smooth razor, really very smooth, same is the case with 97R as well, मैं रपास है 97R, 78R तो किया फिर थोड़ा efficient हो जाता है, this is very smooth यार, I really love 91R, मैं लो आप सोचेंगे कियार, आप हर बार बोलते कि 91R, फेवरेटे, 91R, फेवरेटे कि जब भी मैं यूस करता हूने इसको, I just feel कि this is a perfect razor for me, this one on the 91R one as well, वैसे तो यार मुझे रोमर 7 का वर्गो भी अच्छा लगत पाशो का, double edge close comb razor भी बहुत अच्छा लगता है, हजामत, skype, speed, travel भी अच्छे लगते हैं, या, pearl के भी हार, SSH 05 antique brass, SHD 27 या, for that matter, SBF 11 version जो है, to is to open, वो भी अच्छे लगते हैं, but this is something different, for me personally. अगर हम daily shave कर रहे होते हैं, या, one pass 50 green करना होता है, तो हमने shave यहां पर रोग गी होती है, और हम after shave की तरफ चले याते हैं, लेकिन, we are doing one more pass, okay, जितना लाजर फिलाल ब्रेश में हैं, उतना ही apply करेंगे हम, जरुवत पढ़े हैं, जरुदा सा soap और लेंगे, but असल लग नहीं जरुदा की जरुदा पड़ेगी, what I may do though is add some water, यही consistency अभी पर अच्छे हैं, soap की, and now अगर मैं pore brush use कर रहा होता हैं, दोस्तों तो शायद अभी ता को bristles absorb कर ली होते, shaving soap, और ऐसा कर लेते हैं, तो फिर भाई वो plathering के लिए बचता ही नहीं, synthetic में वो problem नहीं होती, that's why I like synthetic brushes a maintenance, इनका जिर्फ यह हैं, दोस्तों के इनको आप बस shave के बाद में साफ करते रहो, okay, अगर कोई stand use कर रहे हो, तो please stand को इजट से use करो, और अगर आपकी गलती से तूट जाए तो फिर, किसी facebook group के admin को, या किसी company को blackmail मत करो, अचर भाई सब, पीस, anyways, so I think this is a good example for pass number two, and let's do the pass number two, okay, तेखिए, कभी-कभी जो है, वो हमें across the growth वाले strokes use करते हैं, कभी-कभी सिर्फ with the green करते हैं, आप चाहो तो एक experiment कर सकते हो, okay, try doing these strokes, curvilinear strokes, generally ऐसा कहते हैं कि, if you are doing strokes like this, तो किसी slant razor से shave करने के बराबर होता है, अगर आप नए-नए चालू कर रहे हैं, तो फिर पहले मैं ऐसा size कर रहे हूँ, मैं at least 6-7 मैंने थोड़ा comfort level आपका achieve कर लिजे आप double edge razor से shaving करने में, और फिर आप experimentation कीजिए, experimentation को मैं कभी मना नहीं करूंगा, प्रोवाइड दे आर गाइडेड, दे आर safely done, यह कुछ इस तरीके के, ना completely with the grain ना completely across the grain, but do it at your own risk दोस्तों, क्योंकि यार आपके skin condition, skin type, products वगेरा, यह मैं यहां से रेटे रेटे क्या रता हूँ, तो आप करना चाहें तो करें बट इसकी जिम्मेदारी आप खुद लें और फिर करें, और अगर आपको कोई भी confusion हो तो description में disclaimer, warning पहले ही बता दे गई है, यह video आपको warning और disclaimer जरूर पढ़ना चाहें, description जरूर देखा करो दोस्तों, काफी बार ऐसे important चीज़े उसमें रहती हैं, जो video में cover शायद नहीं हो पाती, तो बाद में मैं डाल देता हूँ, description में, description is also a very important and critical information resource for a particular video, और shave और technique और products for that matter, nice and beautiful shave, almost shy of baby bottom smooth shave, this is more than presentable and quite nice compare to the fact that, बाकी सब shaves और इसमें two-pass shave के अगर हम comparison करें, तो आज की shave बहुत बहुत अच्छी हुई, बहुत चांदार, smooth, without irritation, cuts or nicks के भी, aftershave section करते हैं, और फिर बात करते हैं आगे, all right, today's aftershave is rubab man extinguish the fire, one of my favorite aftershaves, while other aftershave lotion or balm are very sticky, very greasy अगर, ये एक ऐसा aftershave cream, or rather I should say serum, it is not very sticky, not very oily, absorbs like zip, बहुत बढ़िया moisture का layer, बना के रखता है, and wow, what a combination, peppermint के shaving soap दा, lavender का, ये बहुत प्यूर काईड आफ लेंडर की खुश्बुए ही है, very nice combination, Summers के fragrances की peppermint, lavender is a very nice combination, and this is really complimenting each other, बहुत बहुत ये एक मिल्रा जुला जुला, peppermint का, and lavender का, this is good, I really enjoyed this shave, recently touchwood shaves काफी अच्छे होड़े, and I am really enjoying the hobby, I hope you are enjoying as well, so here, supermax platinum plus की बात कर लेते हैं, of course, if the news is true, supermax factory बंद होगे, then it's sad, it's sad for the Indian white shaver community, okay, and overall, जो shaving community है पूरे globally, उसके लिए भी एक थोड़ा सा setback है, सिर्फ यह ही दोस्तों, supermax की काफी सारे blades, पहले की जमाने में आते भी थे, अभी भी कुछ आ रहे थे जैसे की diamond edge, कुछ लोग बहुत पसंद है diamond edge blade, so probably they may want to stock up, if they feel that the news is true, and supermax stainless, वो जो brownish creamish pack में आता था, मुझे पसंद ही वो blade इतना पसंद नहीं आया, बट कुछ लोग वो जमता था, and saloons में थोड़ा बहुत चलता मैंने देखा है, so that's, yeah that's there, in addition to this supermax ultimate shaving creams भी आते थे, and उसके अलाबा जो है वो multi blade razors cartridges भी supermax के आते थे, if I get a chance और available हुए तो मैं उनके भी reviews जरूर आपके साथ share करूंगा, however this blade today in 91R performed very nice, I won't say it is a balance of sharpness and smoothness, थोड़ा sharp की तरफ ही मुझे लगा, और पहले मुझे काफी sharp लगता था, but जब मैंने feather use किया, okay, parma sharp use किया, या अपना India का जो Gillette 365 use किया, those are super sharp leads, उन से थोड़ा एक level कम है, however, if I have to compare it to something, then I can compare it to Gillette 7 o'clock super platinum, या, from a super max range to Gillette range अगर, तो यह मुझे super max range का सबसे best double edge blade लगा, so good यार, now, मैंने तो buy कर लिया है, आप चाहे तो करें, link तो of course मैं share कर दूँगा, चाहे तो करें, if you could get it through some other source as a more reasonable price, so you can go for that as well, thank you very much for joining तोने दोस्तो, keep up the good shape, bye-bye, namaskar कर दोस्तों, कर दोस्तों, कर दोस्तों, कर दोस्तों,